साल 2018 के लिए देश का सर्वोच्च साहित सम्मान 54 ग्यानपीट पुरसकार अंग्रेजी के प्रतिष्थित लेखक अमिताव घोष को दिया जाएगा ये पहली बार होगा जब ये अवार्ड किसी इंग्लिश राइटर को दिया जाएगा अंग्रेजी के प्रतिष्थ साहितिकार अमिताव घोष को 54 ग्यानपीट पुरसकार दिया जाएगा अमिताव घोष ग्यानपीट पुरसकार से सम्मानित होने वाले अंग्रेजी के पहले लेखक है शुक्रवार को प्रतिभारोय के अधिक्षता में ग्यानपीट चैन समीती ने ये फैसला लिया देश के सरवोच्च साहित्य सम्मान ग्यानपीट पुरसकार के रूप में अमिताव घोश को 11 लाक रुपे की पुरसकार राशी और प्रशस्ती पत्र दिया जाएगा अमिताव घोश को साहित्य अकादमी और पद्मशी पुरसकार से सम्मानित किया जा चुका है अमिताव घोश का जन्म कोलकाता में 1965 में हुआ था अमिताव घोश को लीक से हट कर काम करने वाले रचनाकार के तौर पर जाना जाता है वो विज्ञान और पर्यावरन पर शोद कर उसे रचना में बदलने के लिए जाने जाते हैं वे अपनी कहानियों में कई सामाजिक मुद्दों को एक साथ उठाने के लिए भी जाने जाते हैं उनकी प्रमुक रचनाओं में The Circle of Reason, The Shadow Line, The Kolkata Chromosome और Flood of Fire शामिल है अकांग शठाकुर, Go News